इंडियन आरमी की सबसे लेखल, कैपेबल, स्टेट अफ आर्ट वैपन्स और बिना हतियारों के विदुशन को खतम कर देने वाली फोर्स होती है पैरा कमांडो जिनको दिया जाता है बलिदान बैज इन सबी को जो सोल्जर पूरा करता है उसे मिलती है ये पिंक का है और एक बहुत ही ज़्यादा खास चीज़ जो होता है बलिदान बैज प्रट इसके लिए पैरा कमंडो को खाना होता है कांच, that's why इनको कहा जाता है ग्लास इडर्स कैप मिलने के बाद ग्रम से बरा गिलास दिया जाता है जिसे पीने के बाद सोल्जर को अपने दातों से गिलास का किनारा काट कर कांच को चबाकर निगलना होता है इसके बाद ही उनकी चैस्ट पर बलिदान बैज को लगाए जाता है For your short of success in defense exams, be a part of DCG defense academy